एक धारा का मतलब क्या है? इसका मतलब वहाँ जो प्रशासन के लोग लगे हैं, वो कानून को भी वो पालन नहीं कर पा रहे हैं, कहीं ना कहीं उनके हाथ बंधे हुए हैं। हम तो कहना चाहूँगा कि वहाँ के जो डीआईजी हैं, आईजी हैं, एसपी हैं, डीएम हैं, अगर 144 धारा लगी है, कोई गरीब, कमजोर, पिछड़ा, दलित, अल्पसंख्यक अगर कोई अनुमति लेने जाता काम का तो ये नहीं देते, तब ये नहीं देते। लेकिन आज उनके हाथ पंगु है क्यों? कहीं ना कहीं उनका हाथ बंधा हुआ है, कहीं ना कहीं ऊपर से उनका हाथ, उनको इजाजत है कि तुम इस तरह करने दो। अगर वो करने दे रहे हैं तो ये गलत काम है। मुख्यमंत्री जी से कहना चाहूंगा कि आप चुनाव प्रचार करने गए हैं, करिए, लेकिन जो फैजाबाद में जिस तरह का 144 धारा के बाद इतनी भीड़ जुट रही है, सारी जिम्मेदारी मुख्यमंत्री के ऊपर आएगी। जिस तरह का 144 धारा में लागू है, वहाँ का डीआईजी, वहाँ का आईजी, वहाँ का एसपी, वहाँ का डीएम, अगर वहाँ इतनी भीड़ जुटने जुटने दे रहा है तो इसका मतलब कि वो फेलोवर हैं, वहाँ Army लगनी चाहिए।
तो आप इसका welcome करते हैं
हम स्वागत करते हैं उनके बयान का।
हो या
144 धारा के बाद इतनी भीड़ कहाँ से आ गई? इसके जिम्मेदार कौन? वहाँ के प्रशासन के लोग हैं, वो नाकाम है, भीड़ क्यों जुट रही है?
आपकी भी मांग है कि वहाँ पर Army
बिल्कुल Army लगनी चाहिए। जब तांडव करेंगे, उदंडता करेंगे, कानून को नहीं मानेंगे तो उनको कौन संभालेगा? जब 144 धारा लगी हुई है, वो नहीं संभाल पा रहे हैं, अभी इकट्ठा होने दे रहे हैं, तो क्या उस समय भीड़ को कंट्रोल कर पाएंगे क्या ये?
आपको।
देश दुनिया की खबरों के लिए world media times news channel को सब्सक्राइब करें।